भारत ने दक्षिण अफ्रीका से वनडे सीरीज जीत ली और अब उसकी नजर जो है वो टेस्ट सीरीज जीतने पर है। लेकिन टेस्ट सीरीज शुरू होने से पहले ही भारतीय टीम को कुछ झटके लगे हैं। मोहम्मद शमी पहले ही टेस्ट सीरीज से बाहर हो चुके हैं, उसके बाद ईशान किशन भी बीच सीरीज से हट गए और अब खबर यह आ रही है कि एक और युवा क्रिकेटर इस सीरीज का हिस्सा नहीं होगा। वैसे खबर तो यह भी है कि virat kohli वापस भारत आ चुके हैं। तो विराट क्यों आए भारत, आज आपको बताऊंगा, लेकिन पहले बता दूं कि आप देख रहे हैं न्यूज बाइस्कोप और मैं हूं राकेश रंजन। भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच टेस्ट सीरीज छब्बीस दिसंबर से शुरू होने जा रही है। Boxing day test match Centurion में खेला जाएगा, लेकिन उससे पहले जो खबर आ रही है वो ये खबर आई है कि भारत के युवा बैटर ruturaj gaikwad जो है वो चोट की वजह से सीरीज से रूल्ड आउट हो गए हैं। उनके रिंग फिंगर में चोट है। दूसरे वनडे इंटरनेशनल में फील्डिंग के दौरान उन्हें ये चोट लगी थी और मेडिकल टीम से संपर्क करने के बाद और उनके सुझाव के बाद टीम मैनेजमेंट से बातचीत हुई और फिर ये तय हुआ कि ruturaj gaikwad वापस भारत लौट आएंगे। वैसे वापस virat kohli भी लौट आए हैं और क्यों आए हैं अगर आप ये जानना चाहते हैं तो आपको बता दूं कि दरअसल अपने कुछ फैमिली के रीजन की वजह से जो है वो वापस लौटे हैं। वो कारण क्या है इस बारे में बी सी सी आई ने कोई सूचना नहीं दी है। बस जानकारी इतनी है कि जो virat kohli हैं वो तीन दिन पहले ही वापस भारत लौट चुके थे। लेकिन एक अच्छी खबर ये है कि virat kohli पहले टेस्ट मैच से पहले टीम को ज्वाइन कर लेंगे जोहान्सबर्ग में। भारत वापस आ जाने के कारण ही जो इंट्रा स्क्वाड मैच हुआ था वहां पर भारत का, उसमें virat kohli नहीं खेल पाए। हालांकि उस इंट्रा स्क्वाड मैच में जो है रोहित शर्मा, जसप्रीत बुमराह का अच्छा लय रहा है, बुमराह ने अच्छी गेंदबाजी की है, तो ये सभी जो है इंट्रा स्क्वाड मैच जो है वो सफल रहा है। लेकिन अभी जो आपको सूचना देनी थी वो यही देनी थी कि ruturaj gaikwad टेस्ट सीरीज से, जो कि दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ छब्बीस सितंबर से शुरू हो रही है, उससे बाहर हो गए हैं। और आपको यह भी बताना था कि virat kohli वापस भारत आए जरूर हैं अपने फैमिली के कारण से और कुछ उस पर्सनल रीजन की वजह से, लेकिन पहले टेस्ट मैच से पहले टीम को ज्वाइन कर लेंगे ऐसी संभावना है। अभी के लिए इतना ही, इजाजत दें, नमस्कार।